बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ हरा मसाला broast की recipe शेयर करने की हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलते हैं recipe की तरफ। सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसमें चिकन ऐड कर देंगे। आधा किलो हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। वन स्पून नमक ऐड करेंगे। आप अपने हस्ब ज़ायका भी नमक ऐड कर सकते हैं। और तीन स्पून इसमें मैं हरा पेस्ट ऐड करूँगी। हरा पेस्ट मैंने इस तरह बनाया है कि थोड़ा सा धनिया पुदीना और छः मिर्चें लेके मैंने उसको पेस्ट बना लिया है। उसमें ज़रा भी पानी नहीं डाला था मैंने। और सिर्फ तीन स्पून जितना हम इसमें ऐड करेंगे पहले। और एक स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। और वन स्पून के बराबर हम इसमें टिक्का मसाला ऐड करेंगे, सिर्फ वन स्पून डालेंगे। और इसमें ढाई गिलास जितना जो है पानी ऐड कर देंगे। इसका फ्लेम जो है हम नॉर्मल रखेंगे ताकि जो है हमारी चिकन अच्छी तरह से बॉयल हो। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेना है और इसको 15 से 20 मिनट्स के लिए हमें रख देना है ताकि हमारी चिकन जो है अच्छी तरह से बॉयल हो, पानी पूरा चल जाए। अभी इसका कलर बिल्कुल चेंज है और ये देखें अब बिल्कुल ग्रीन की तरफ आ गया है। बस ये broast किसी भी तरह जलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, इसके अंदर थोड़ा सा पेस्ट रहना चाहिए मसाला। और ये हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने एक अंडा लिया, उसको मैंने फेंट लिया अच्छी तरह से और हमने अंडे में इसको डिप करके फ्राई करना है। इसी तरह जो है हम सारे डालते जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा गैप दे दे के डालेंगे ताकि हमारी जो चिकन है एक साथ सारी मिक्स ना हो जाए। और पहले एक साइड से इसको अच्छी तरह से होने देंगे, फिर ही इसको साइड्स घुमाते रहेंगे। और ये हमारी मज़ेदार recipe बनके तैयार है। ये बहुत मज़े की recipe है, आप लाजमी ट्राई कीजिएगा। अगर recipe पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।